क्या UP में UP पुलिस ही यूगी के एंटी रोमियो मिशन को बर्बाद कर रही है? आखिर ऐसा क्यू हो रहा है या आपको बताते हैं UP में CM योगी आदितिनाथ ने बड़ी उम्मीदों के साथ एंटी रोमियो मिशन शुरू किया था सडकों पर एंटी रोमियो स्क्वैट के दस्ते खड़े किये गए ताकि सडक पर टहल रहे मजनूओं पर लगाम लगे लेकिन अब ऐसा लगता है कि यूपी पुलिस योगी के तमाम मनसूबों को पलीता लगाने में लग गई है हालांकि योगी पहले ही दिन कह चुके हैं कि एंटी रोमियो स्क्वैट के नाम पर जेनूइन कपल्स को परिशान न किया जाए लेकिन यूपी पुलिस इतनी आसानी से सुधर जाए तो फिर कहना ही क्या यूपी में पुलिस ने एंटी रोमियो स्क्वैड में भी करप्शन की खिड़की खोज ली है रामपुर में एंटी रोमियो स्क्वैड ने चचेरे भाई बहन को ही धर्दबोचा और तब तक नहीं छोड़ा जब तक उन्हें 5,000 रुपे की रिश्वत नहीं मिल गई हलांकि मामले का पता चलने के बाद फौरण ही पुलिस वालों को सस्पेंट कर दिया गया लेकिन ये खबर अपने आप में योगी के लिए खत्रे की घंटी है एंटी रोमियो स्क्वैड के नाम पर पुलिस वालों के पास एक ऐसी पावर ट्रांसफर की गई है जिसका इस्तेमाल अगर वो अच्छे तरीके से करें तो इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता लेकिन इस बात की उमीद बेहत कम ही दिखती है योगी सरकार के पहले 10 दिनों में ही एंटी रोमियो स्क्वैड के नाम पर चचेरे भाई बहनों पर दबिश अलगी कहानी कहती है कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि अब यूपी की सडकों पर शादी शुदा जोड़ों को भी अपना मैरिज सर्टिफिकेट लेकर घूमना पड़ेगा साबसी बात है कि पुलिस को इस मामले में सक्त ट्रेनिंग दिये जाने की जरुवत है अगर पुलिस ने इसे सब धान 22 पसेरी की तरज पर तौलना शुरू किया तो फिर हालात बिगड़ने में ज्यादा वक्त नहीं लगेगा हाला कि पुलिस के साथ मीटिंग में योगी ये संकेत दे चुके हैं कि वो किसी भी तरह की ढिलाई बरदाश्त नहीं करेंगे लेकिन अब देखना होगा कि योगी की लगाम कहां तक काम आती है इंडिया न्यूज वाइरल की रिपोर्ट